Welcome dear students and my dear friends, welcome back once again. Dear students, आज हम जो बात करने वाले हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आपसे बात करेंगे अभी हाल ही में जो गल्फ में रियाद के लिए जो एचएससी मैनेजर के लिए इंटरव्यू हुआ था, फिर धाना में घाना में एचएससी इंटरव्यू के लिए एसएससी जॉब के लिए इंटरव्यू हुआ था। तो वहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछे गए जिससे सभी कैंडिडेट एक तरह से कंफ्यूज हो गए और उन्हें इस बात की जानकारी थी नहीं और उन्होंने ऐसा अंदाज़ा भी उन, उनको नहीं था कि इस तरह के क्वेश्चन उनसे पूछे जाएंगे। तो उन उस इंटरव्यू का कुछ सेशन मैं आपके साथ जो है शेयर करूंगा और कुछ क्वेश्चन को आपको शेयर करूंगा ताकि आने वाले भविष्य में कभी अगर इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं तो उसका आप जवाब दे पाएँ। जैसा कि आप जानते हैं कि S S T field S S T institute safety field में काफ़ी दिनों से ट्रेनिंग देने का काम करता है और हेल्थ सेफ्टी डिपार्टमेंट और फायर सेफ्टी डिपार्टमेंट में आज तक कोई भी परफेक्ट नहीं हुआ, ये तो पहले से विदित है, क्योंकि रोज़ कुछ न कुछ नई चीज़ें आती रहती हैं और मेरी कोशिश रहती है कि हमेशा से मैं आपको वो सभी चीज़ें आपको बताता रहूं। यहाँ कुछ प्रश्न दिए गए हैं, उनके जवाब भी दिए गए हैं, आपको सही जवाब बताना है। यदि आपके आपके सभी जवाब सही हैं तो वास्तव में आपने अपने प्रति ईमानदारी दिखाया है, लेकिन यदि आपके जवाब गलत होते हैं तो आपको एक बार दोबारा अपने बारे में सोचना होगा। तो यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इलाज के दौरान दवा के लिए एसी शब्द का अर्थ बताइए। इलाज के दौरान, अब जितने भी लोग हैं, अगर आप हेल्थ डिपार्टमेंट में हैं, फायर डिपार्टमेंट में हैं, तो फिर इलाज, दवा, फर्स्ट एड, इनसे पाला तो पड़ता ही होगा। तो इलाज के दौरान दवा के लिए एसी शब्द का अर्थ बताइए। चार ऑप्शन आपके पास आएंगे और चार ऑप्शन आपके पास हैं। पहला है खाने से पहले, खाने के बाद, सोने से पहले, साइट पर। ये चार ऑप्शन है। अब जरा सोचिए, इस तरह का क्वेश्चन किसी ने भी आ, ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इस तरह के क्वेश्चन हमसे पूछे जाएंगे, लेकिन जो गल्फ का एचएससी मैनेजर के लिए जो इंटरव्यू हुआ उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया। तो इलाज के दौरान दवा के लिए एसी शब्द का अर्थ बताइए। तो इसमें क्या होगा आप देख लीजिए, इसमें कौन किस ऑप्शन पे आप ट्रिक लगा रहे हैं। अब मैं इसका सही आंसर बताता हूं। इलाज के दौरान दवा के लिए जो एसी शब्द का प्रयोग किया जाता है वह होता है खाने से पहले के लिए, यानी जब दवा जब कोई आ, मेडिकल एक्सपर्ट ये प्रिस्क्राइब करता है, दवा लिखता है, तो वो बताता है कि इस दवा को कब लेना है, कैसे लेना है, तो उस पर उसको वो लिखता है। तो वहां पे एसी शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। उस एसी शब्द का आ, मतलब होता है खाने से पहले। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इलाज के दौरान एस ओ एस शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है, यह क्वेश्चन पूछा गया। इलाज के दौरान एस ओ एस शब्द का अर्थ बताइए।
ये सभी क्वेश्चन आपसे जो पूछे गए थे उनकी भाषा अंग्रेजी थी, लेकिन मैं इसे हिंदी में आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको जानकारी हो जाए और आपको इस तरह से कभी कोई दिक्कतों का सामना न करना पड़े। चार ऑप्शन आपके पास आएंगे, इसमें भी चार ऑप्शन आप देख सकते हैं, खाने से पहले, खाने के बाद, सोने से पहले, जब जरूरत लगे। अब एस ओ एस का क्या अर्थ होगा? तो एक आ, सेफ्टी ऑफिसर को यह जानना बहुत ही जरूरी होता है, एक सेफ्टी मैनेजर को, चूंकि वह फर्स्ट एड की जानकारी लेकर के जाते हैं। यही वजह है कि सन दो हज़ार अठारह से फर्स्ट एड का कोर्स मैंडेटरी कर दिया गया ताकि लोग समझ पाएं और फिर लोगों की जान बच सके। इसका सही जवाब होगा, इलाज के दौरान एस ओ एस शब्द का अर्थ बताइए। इसका सही जवाब होता है आपका घ, अर्थात जब जरूरत लगे। एस ओ एस शब्द का अर्थ यह होता है कि जब आपको जरूरत महसूस हो, चाहे वो आप दर्द महसूस हो या फिर किसी तरह की परेशानी महसूस हो, तब आप इस दवा को ले सकते हैं। तो एस ओ एस का अर्थ यही होता है जिसका प्रयोग इलाज के दौरान लिखा जाता है। इन शब्दों को देख करके और समझने के बाद से आप जो है किसी भी पर्चे को आप पढ़ सकते हैं, जान पाएंगे कि उसका मतलब क्या होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, इलाज के दौरान ए एम पी शब्द का अर्थ बताइए। यानी ए एम पी शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? जब भी ट्रीटमेंट होता है, मेडिकल की बात होती है, तो ए एम पी शब्द का प्रयोग किया जाता है। चार ऑप्शन आपके पास होंगे, चार ऑप्शन। पहला ऑप्शन है सिरप के लिए, दूसरा ऑप्शन गर्म पानी के लिए, तीसरा ऑप्शन है दूध के लिए, चौथा ऑप्शन है इंजेक्शन के लिए। ये चार ऑप्शन आपके पास हैं। अब इस चार ऑप्शन में से जरा सोचिए, ए एम पी शब्द किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? क्या ए एम पी शब्द सिरप के लिए इस्तेमाल किया जाता है? क्या ए एम पी शब्द गर्म पानी के लिए इस्तेमाल किया जाता है? क्या ए एम पी शब्द दूध के लिए या इंजेक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो सही जवाब होगा कि ए एम पी शब्द जो है इंजेक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसका सही जवाब होगा घ, अर्थात इंजेक्शन के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है कि इलाज के दौरान बी डी शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? इलाज के दौरान बी डी शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? अक्सर बी डी शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। आप भी अपने घरों में देखिएगा, जब पर्चे लिखे जाते हैं या दवाइयों के जो पर्चे होते हैं उस पे ये शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इनके अर्थ क्या होते हैं? जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ेगा, जैसे जैसे आप बाहर के देशों में काम करने के लिए जाएंगे, तो वहां पर आपका जो कंपटीशन होगा वो बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो बी डी शब्द का प्रयोग इसलिए किया जाता है। चार ऑप्शन आपसे आपके पास है, सिरप के लिए, आ, गर्म पानी के लिए, दिन में दो बार, इंजेक्शन के लिए। तो क्या ऑप्शन सही होगा, आप इसको चेक कर सकते हैं, सोच लीजिए। आंसर मैं बताता हूं। इलाज के दौरान बी डी शब्द का प्रयोग इसलिए किया जाता है कि कोई दवा दिन में आप दो बार ले सकते हैं। तो इसका ऑप्शन होगा ग, अर्थात ये क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा ग होगा। सही उत्तर देखते हैं, उत्तर सही है, ग ऑप्शन आपका सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे।
सेफ्टी में वेलफेयर शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? सेफ्टी में वेलफेयर शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? <coughs> चार ऑप्शन आपके पास है, वर्क प्लेस के लिए, साइट के लिए, सुविधा के लिए, रिस्क के लिए। ये चार ऑप्शन आपके पास है। सही जवाब क्या होगा? सेफ्टी में वेलफेयर शब्द का प्रयोग किया जाता है, वर्क प्लेस के लिए नहीं किया जाता है, साइट के लिए भी नहीं किया जाता है, रिस्क के लिए भी नहीं किया जाता है। सेफ्टी में वेलफेयर का शब्द का प्रयोग सुविधा के लिए किया जाता है। जब एम्प्लॉयर के द्वारा किसी भी वर्कर एम्प्लॉय को जो कार्य के दौरान सुविधाएं दी जाती हैं, कुछ मिनिमम है जिसे कानून ने भी बाध्य किया हुआ है, ऐसा रूल है, मैंडेटरी है, उसे हम वेलफेयर शब्द के नाम से जानते हैं। तो यहां इस क्वेश्चन में सेफ्टी में वेलफेयर शब्द का प्रयोग इसलिए किया गया है, सुविधा के लिए किया गया है। सही जवाब होगा, चेक करेंगे क्या जवाब हम लोग का सही है गलत है, देखते हैं। तो इसका जवाब होता है उत्तर ग होगा, यानी सुविधा के लिए। सेफ्टी में वेलफेयर शब्द का प्रयोग सेफ्टी के लिए किया जा आ, माफ कीजिएगा, सुविधा के लिए किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है कॉम्पिटेंट, कॉम्पिटेंट शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? कॉम्पिटेंट शब्द अक्सर आपके आ, में प्रयोग हुआ होगा जब आप पढ़ाई के दौरान पढ़ रहे थे, तो कॉम्पिटेंट पर्सन, कॉम्पिटेंट ट्रेनर, ये सब वर्ड आपको यूज आ, आ, सुनाई देता होगा, प्रयोग किया जाता होगा। चार ऑप्शन आपके पास होंगे। पहला ऑप्शन वर्क प्लेस के लिए, अनुभवी के लिए, सुविधा के लिए, रिस्क के लिए। सही जवाब क्या होगा? कॉम्पिटेंट शब्द जो प्रयोग किया जाता है वह अनुभवी के लिए किया जाता है। कॉम्पिटेंट शब्द वर्क प्लेस के लिए नहीं होगा, कॉम्पिटेंट शब्द सुविधा के लिए नहीं होगा, कॉम्पिटेंट शब्द रिस्क के लिए नहीं होगा। कॉम्पिटेंट शब्द का जो मायने होता है, जो अर्थ होता है, एक ऐसा व्यक्ति जो अनुभवी हो, जिसको प्रॉपर नॉलेज हो, हर चीज का नॉलेज हो अपने काम के बारे में, तो उसे हम कॉम्पिटेंट शब्द से इस्तेमाल करते हैं। अक्सर आपने सुना होगा कॉम्पिटेंट, कॉम्पिटेंसी, ये शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं। सही जवाब क्या होता है चेक करते हैं, तो इसका सही जवाब होगा ख, अर्थात आपका जवाब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है ट्रेंच शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? एक शब्द ट्रेंच शब्द इस्तेमाल किया जाता है सेफ्टी फील्ड में, तो ट्रेंच शब्द का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? चार ऑप्शन आपके पास है। पहला ऑप्शन होगा वर्क प्लेस के लिए, दूसरा होगा अनुभवी के लिए, तीसरा सुविधा के लिए और चौथा होगा सपोर्ट के लिए। तो ट्रेंच शब्द हमेशा एक तरह के सपोर्ट के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आंसर देखेंगे, उत्तर होगा घ, अर्थात सही है। ये एक तरह का ये सपोर्ट है। ट्रेंच शब्द का इस्तेमाल, इसका जो सेंस ऑफ व्यू होता है, एक तरह का सपोर्ट होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। इसमें लोन वर्कर कौन है? लोन वर्कर कौन है? लोन वर्कर किसे कहेंगे या इसमें कौन है? चार ऑप्शन आपके पास है। चार ऑप्शन है। पहला मैनेजर, कंपनी का मालिक, स्वीपर, विजिटर।
लोन वर्कर, लोन वर्कर का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो अकेला काम करता हो या कहीं पे अकेले आ, उसकी अवेलेबिलिटी हो, वो उपलब्ध उपलब्धता हो, तो उसे, तो इसमें लोन वर्कर की अगर हम बात करेंगे, मैनेजर नहीं हो सकता, मैनेजर कभी नहीं हो सकता, कंपनी का मालिक लोन वर्कर नहीं हो सकता, विजिटर लोन वर्कर नहीं हो सकता, लोन वर्कर होगा, इसका मतलब ऑप्शन बचता है एक, अर्थात ग सही है, लोन वर्कर स्वीपर है। आंसर आपका बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और देखेंगे। तो डियर स्टूडेंट, एक क्वेश्चन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन जो है आपको और भी बेहतर बनाएंगे। आज जिस तरीके का कंपटीशन है उसी तरह से आपकी सैलरी भी है, तो अपने आप को बेहतर करने के लिए आपको और भी इंप्रूव करने के लिए बार बार आपको कोशिश करते रहना चाहिए। तो इसमें SST Institute हमेशा आपका सहयोग करता है। मेरी ये कोशिश रहती है कि हर बात को शेयर किया जाए, चाहे आप एसएसटीएन हो या एसएसटीएन न हो, कहीं से भी आपने पढ़ाई किया हो, लेकिन जानकारी आपको मिलनी चाहिए। जानकारी के अभाव में आपकी अच्छी सैलरी वाली नौकरी नहीं छूटनी चाहिए। लोटो का क्या अर्थ है? लोटो के लिए चार ऑप्शन आपके पास है। लोटो क्या है? टैग सिस्टम है, एक मशीन है, स्वीपर, विजिटर क्या है? तो लोटो जो है एक तरह का टैग सिस्टम है, ठीक है, ये टैग सिस्टम है, इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें ऑप्शन होगा क, अब उत्तर होगा इसका क। डियर स्टूडेंट आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है कि रिस्क असेसमेंट करने वाले को कहा जाता है। रिस्क असेसमेंट करने वाले को कहा जाता है। चार ऑप्शन आपके पास होंगे। पहला ऑप्शन है ऑफिसर, दूसरा ऑप्शन है असेसर और मैनेजर, परमिट। ये चार ऑप्शन है आपके पास। तो रिस्क असेसमेंट करने वाले को क्या कहेंगे आप? ऑफिसर कहेंगे, मैनेजर कहेंगे, परमिट कहेंगे या असेसर कहेंगे? तो जो भी रिस्क असेसमेंट कर रहा है या कोई किसी भी तरह का वर्क कर रहा हो, ठीक है, रिस्क के अलावा कुछ भी, लेकिन ये जो क्वेश्चन पूछ रहा है वह स्पेशली आपसे रिस्क असेसमेंट के बारे में पूछ रहा है। तो इस क्वेश्चन में हम देखेंगे जो आंसर होगा आपका वह होगा ख सही है, एसेसर। एसेसर वह व्यक्ति जो किसी निश्चित कार्य को करने का कार्य करता है उसे हम एसेस, यानी उस व्यक्ति के द्वारा एसेस किया गया, देखा गया, इंस्पेक्ट किया गया, हर चीज किया गया और उसके बाद एक रिजल्ट दिया गया, एक रिपोर्ट दिया गया। It means वो क्या है, एक तरह का असेसर है। तो यहां पे जो आंसर सही होगा वो आपका होगा ख, अर्थात रिस्क असेसमेंट करने वाले को एसेसर कहा जाता है। ख सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ देखेंगे। इस तरह के आपको तमाम तरह के क्वेश्चंस आपके सामने मैं शेयर करता रहूंगा, जो मुझे लगता है कि ये सभी स्टूडेंट्स को जानना चाहिए, हर एक स्टूडेंट्स को जानना चाहिए, तो मैं निश्चित रूप से शेयर करूंगा। मेरा मकसद होता है कि आपकी पढ़ाई को और बेहतर बनाया जाए, आपके नॉलेज को और बेहतर बनाया जाए। तो डियर स्टूडेंट्स, I hope कि ये सारी जानकारी आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हुई होगी। इसी के साथ हम इजाजत चाहेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम।